भारत की मिठास और स्वाद को अमेरिका में पहुँचाने की अनोखी पहल। देश के लाजवाब व्यंजनों के स्वाद को सात समंदर पार पहुँचाने के लिए अनोखा प्रयास किया जा रहा है, जिसके तहत पूरे देश के विख्यात होटल, मिठाई, स्नैक्स संस्थानों के ऐसे कारीगर, हलवाई जो पाक कला में निपुण हैं, उन्हें परखा जा रहा है। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले हलवाइयों को अमेरिका में अपना हुनर दिखाने का मौका तो मिलेगा ही, साथ ही जिस नाम और मेहनताना के वो हकदार हैं, उसे वो हासिल कर सकेंगे। इस अभियान के मुख्य सूत्रधार हैं Ashish Awasthi, जो एक आईआईटीएन है और पिछले 12 साल से अमेरिका के शिकागो में रह रहे हैं। उनका कहना है कि देश में बहुत से ऐसे पकवान कारीगर हैं जो बहुत ही स्वादिष्ट व्यंजन बनाते हैं, लेकिन उन्हें पहचान नहीं मिल पाती है। ऐसे लोगों को वैश्विक पहचान दिलाने के लिए वो प्रयासरत हैं। इन दिनों वो ग्रेटर नोएडा में रहकर भारत के पाक कला हुनर को तलाश रहे हैं। फाइनल राउंड के चयन की प्रक्रिया ग्रेटर नोएडा में आयोजित किया गया, जिसमें बेहतरीन हलवाइयों का चयन किया गया। इससे पहले उन्होंने भारत के सर्वश्रेष्ठ हलवाई द्वारा सर्वोत्तम स्वाद के चयन के लिए अपनी टीम के साथ बीते 21 और 22 अप्रैल को कुक एंड बेक अकादमी दिल्ली में प्रथम चरण का परीक्षण किया। इस परीक्षण में भारत के विभिन्न राज्यों उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, असम, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के 60 से अधिक कारीगरों को अपनी सर्वोत्तम पाक कला का प्रदर्शन के लिए आमंत्रित किया गया था। चयनित हलवाइयों को अमेरिका जाने का अवसर मिलेगा। Ashish Awasthi ने बताया कि अमेरिका में रहने वाले भारतीय डिब्बाबंद खाद्य पदार्थों को खाकर ऊब गए हैं। भारतीय मिठास पाक कला को अमेरिका में पहुँचाने का मेरा प्रयास है। उन्होंने बताया कि चार चेन के माध्यम से भारत के सर्वश्रेष्ठ हलवाई की तलाश की जा रही है, जिसमें पाँच लोगों का चयन कर लिया गया है। grenonews के संवाददाता रोहित कुमार ने Ashish Awasthi से खास बातचीत की। सुनते हैं उसके कुछ अंश।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का grenonews में। आज अभी हम मौजूद हैं आशीष जी के साथ और जो भारत की मिठास है जिसकी हम तारीफ़ करते हैं और कभी भी हम दूसरे मुल्क में जाते हैं या विदेश में जाते हैं तो हम मिठास को जिसको काफ़ी मिस करते हैं, तो जो भारतीय मिठास है इसे अमेरिका तक कैसे लेकर जाया जाए, इस मुहिम में जुटे हैं आशीष जी। आशीष जी के साथ अभी बातचीत करेंगे और ये समझेंगे कि किस तरीके से जो भारतीय मिठास है इस मिठास को अमेरिका लेकर जा रहे हैं, इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। आशीष जी, आपका स्वागत है grenonews में और मैं अभी आपके प्रोसेस को देखा, समझा, तो काफ़ी आप अपने जज्बे के साथ काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि ये जो आपका मुहिम है, इस मुहिम का उद्देश्य क्या है और क्या मुहिम क्या है?
आ, पहले पहली बात तो रोहित जी अपने चैनल पे लेने के लिए धन्यवाद।
तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं इस मुहिम के। एक, जो विदेश में भारतीय बसे हुए हैं, ऑप्शंस है वहाँ पर, लेकिन वहाँ फ्रोज़न का ज़्यादा चल रहा है, फ्रेश ऑप्शंस थोड़े से लिमिटेड हैं, तो वो अपनी जो एक्चुअल स्वाद है, एक्चुअल मिठास है, एक्चुअल स्नैक्स या चटकारे हैं, उनको भूल चुके हैं। तो थोड़ा सा कम्युनिटी सर्विस है इसमें, वो एक डायमेंशन है कि जो लोग अपने देश को मिस कर रहे हैं, मिस आदमी क्यों करता है? दोस्तों यारों के कारण, सगे संबंधियों के कारण और खान पान के कारण। तो दोस्त दोस्त यार सगे संबंधी, उनके केसेस में तो आजकल फेस टाइम है, व्हाट्सएप है, आप वीडियो वीडियो चैट कर सकते हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कुछ कनेक्ट हो सकते हैं, एकदम आमने सामने नहीं।
अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म
लेकिन जो इस तरफ का, ये खान पान की तरफ का जो हिंदुस्तान को मिस कर रहे हैं लोग, उसको वर्कआउट करने की कोशिश की जा रही है। तो पहला ये ऑब्जेक्टिव है। दूसरा ऑब्जेक्टिव है कि इस लाइन में लगे हुए हिंदुस्तानियों की बात करें तो जो हलवाई हैं या जो स्नैक्स के कारीगर हैं, जनरली वो बहुत कम पढ़े लिखे हैं। उनके हाथों में जादू है, उनके हाथों में वो स्वाद है जो सबको चाहिए, लेकिन वो पढ़े लिखे ना होने के कारण एक बहुत ज़्यादा वो लोग आ, पैसा नहीं कमा पा रहे हैं और दूसरा वो बहुत ऑप्शंस एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे हैं। तो उस तरफ भी है कि इस प्रयास के ज़रिए शुरुआत में जो भी छः दस लोग, आठ लोग, जितने भी लोग जुड़ें, फिर तो जैसे जैसे प्रयास बढ़ेगा वो भी बढ़ेगा, तो उन लोगों के लिए भी एक ऑप्शन होगा और उन परिवारों के लिए भी ऑप्शन होगा कि उनके लिए जीवन बेहतर हो सकता है, वो भी हिंदुस्तान के बाहर जाके चीज़ों को देख समझ सकते हैं।
लोग जुड़ते हैं।
और तीसरा अंत में डेफिनेटली कि आईटी से पास आउट होने के बाद लगातार मैं जॉब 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 चल रही थी, तो कभी-कभी लगता है कुछ अपना भी करना चाहिए, तो उसके लिए एक वेंचर भी एग्जीक्यूट करने की कोशिश है।
तो एक अपना वेंचर भी स्टार्ट हाँ तो आप अपने वेंचर के बारे में आपने बताया, मिठास और कम्युनिटी सर्विस भी है। तो साथ ही आप हमारे दर्शकों को ये भी बताएँ कि आप मैकेंजी जैसे जो दुनिया का एक प्रतिष्ठित कंपनी है उसमें लगभग सत्रह साल से आप काम कर रहे हैं, तो Ashish Awasthi कौन है इसके बारे में थोड़ा आप हमारे व्यूअर्स को जो भी देख रहे हैं उन्हें बताएँ थोड़ा।
करेक्ट। मतलब Ashish Awasthi कौन है, कह सकते हैं कि एक आम देसी नागरिक है। आ, कानपुर का रहने वाला था, फिर मैं पंतनगर गया, फिर मैं आईआईटी बॉम्बे से पास आउट हुआ। उसके बाद से 2008 में मैंने मैकेंजी ज्वाइन की, 2012 में फर्म के थ्रू मुझे बाहर जाने का मौका मिला। आ, फिर मैं एसोसिएट पार्टनर हूँ मैकेंजी एंड कंपनी में और ऑपरेशंस कंसल्टेंट हूँ। और operations because at the end of the day जिस एरिया में मैं आ रहा हूँ, ठीक है, फूड इंडस्ट्री के जो मेजर प्लेयर्स हैं उनको मैंने सर्व किया है जब मैं इंडस्ट्री में था, बट जितने भी नाम आप जानते हैं मोटा मोटा आप समझ लें उन सबको सर्व किया हुआ है। आ, लेकिन वही है कि धीरे धीरे लगने लगा कि कुछ मुझे कम्युनिटी के लिए भी करना चाहिए, कुछ मुझे लोगों के लिए भी करना चाहिए और कुछ अपने लिए भी करना चाहिए, जिसको कहते हैं कि एक स्टार्टअप वाला थॉट या कुछ अपना धंधा हो। तो उस तरीके से ये चीज़ें वर्कआउट की हैं। बचपन से ही मुझे मीठा पसंद है। मतलब जैसे मैं अपने दोस्तों को बताता था तो जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में था तो दोस्त बोलते थे कि ये तो खड़ी चम्मच की चाय पीता है। <laughs> और हमारे घर में जैसे शक्कर बोरों में आती थी, तो मीठे से बचपन से ही प्यार रहा है और वो संतुष्टि नहीं मिल पा रही है। ऑप्शंस हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन वो स्वाद, वो ताज़गी, वो फ्रेशनेस और वो संतुष्टि वहाँ नहीं मिल पा रही है। और उसी के कारण मुझे ऐसा लगता है कि ये एक अपॉर्चुनिटी है, ना ही मेरे लिए, ना सिर्फ मेरे लिए बल्कि जो यहाँ पे गरीब तबका और टिपिकली हलवाई क्षेत्र में बिना पढ़े लिखे लोग लगे हुए हैं उनके लिए, और उन लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी है जो यूएस में पूरी तरीके से कह सकते हैं कि ग्रसित हैं या सूखे हैं कि कुछ आए अच्छा सा ऑप्शन तो हम कुछ कर पाएँ।
तलाश में लगे मिठास मिठास को लेकर। अभी आप ये हलवाई और जो का, कारीगर हैं उनके बारे में करें कम पढ़े लिखे हैं या जितना इन्हें पैसा या मेहनताना मिलना चाहिए नहीं मिल पा रहा है तो आप इनका चयन कैसे कर रहे हैं? क्या प्रक्रिया है उसकी?
तो उसके लिए एक्चुअली चार ऑप्शंस एक्सप्लोर किए गए हैं। आ, पहला ऑप्शन ये है कि आ, कुछ मेरे जानने वाले जैसे बीकानेर वाला या हल्दीराम में हैं, आ, उन लोगों के मैं टच में आया, वो लोग मुझे थोड़ा सा गाइड कर रहे हैं। वो लोग इतने सालों के एक्सपीरियंस के बाद बहुत सारे लोगों को जानते हैं, वो समझते हैं कि मैं किस तरीके का स्वाद ले जाना चाहता हूँ और वो लोग इसमें मुझे सही लोगों से टच करवा रहे हैं। पहला वो। दूसरा एक कंपनी है कुक फाइंडर, राजीव ठाकुर करके एक सज्जन हैं, उनके इंदौर और बॉम्बे में रेस्टोरेंट्स हैं। कुक फाइंडर और हॉस्पिटलिटी फाइंडर करके इंडस्ट्री है। तो वो जनरली हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के बाहर मिडिल ईस्ट में या साउथ ईस्ट एशिया में, सिंगापुर, मलेशिया, बाकी जगहों पे जैसे जिनको कुक्स की रिक्वायरमेंट होती है, शेफ्स की रिक्वायरमेंट होती है, उनको करते हैं। ये पहली बार हमारे साथ जुड़ के वो यूएस में हेल्प कर रहे हैं, तो उनके पास तो बड़ा डेटाबेस है, उसमें उनको पता है किस तरीके के लोग हैं, तो उनने उसके थ्रू जिस तरीके की हमारी रिक्वायरमेंट है कुछ लोगों को बताने की कोशिश की। आ, तीसरा चैनल मेरी अपनी एक टीम, छः आठ शहरों के आसपास, जैसे पूरा एनसीआर रीजन, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, गाज़ियाबाद, कानपुर, लखनऊ, आगरा, बनारस, पटना, मधुबनी, कैलकाटा, जयपुर, इन सारे शहरों में गई और वहाँ की जो छः आठ सबसे ज़्यादा फेमस पॉपुलर दुकानें हैं, पॉपुलर डिशेस हैं, उन चीज़ों को ट्राई किया।
पॉपुलर जो भी दुकानें हैं।
वहाँ के कारीगरों से थोड़ी बात करने की कोशिश की, कहीं हमें सक्सेस मिली, कहीं हमें हल्की सक्सेस मिली। तो वो तीसरा चैनल था जिसके थ्रू हमारे साथ आए हैं। उसके बाद थोड़ा सा हम कुछ उस तरीके की कंपनियों के पास भी टच में आ पाए जो कंपनियां हिंदुस्तान से बाहर माल फ्रोज करके भेजती हैं, बट उनके पास कारीगर बड़े हैं, उनका इंडस्ट्रियल लेवल का सेटअप है। तो वो चौथा चैनल था। तो इस तरीके से हमारे पास करीबन पचास लोगों ने 21-22 तारीख को कुक एंड बेक एकेडमी पश्चिम विहार में पहले राउंड का ट्रायल हुआ था। पहले दिन करीबन 30 लोग थे, दूसरे दिन भी लगभग 30 लोग थे वहाँ पे आए हुए। वो इंडस्ट्रियल सेटअप था, प्रोफेशनल सेटअप था और उसमें टोटल 50 रहे होंगे क्योंकि करीबन 10-12 लोग ऐसे थे, कुक्स ऐसे थे जिनने सेकंड डे आके भी अपना ट्रायल दिया। तो वहाँ से हमने लोगों को निकाला है और आज यहाँ पर ग्रेटर नोएडा में हम लोग आ, उनका फाइनल थर्ड राउंड कह सकते हैं, फाइनल राउंड कह सकते हैं।
फाइनल फाइनल राउंड
तो वो करीबन चुने हुए नौ लोग यहाँ पर आए हुए हैं उस पचास में से जिनका आज फाइनल राउंड।
क्या क्या जो हलवाई या का कारीगर हैं इनको क्या सुविधाएँ दी जाएगी? मतलब क्यों आकर्षित कर रहा है कि आपके वेंचर या आपके इस मुहिम में वो जुड़ रहे हैं?
देखिए, दो तीन चीज़ें हैं। एक तो कुछ कारीगरों की ऐसी एम्बिशन है कि वो किसी ऐसे सेटअप में लगे जिसको कि वो मतलब बीज डाल के पेड़ को बड़ा करना चाहते हैं। हो सकता है कि वो पच सौ साल, अस्सी साल, साठ साल पुरानी दुकान में लगे हैं जो दुकान का नाम है और उनने उसको नाम को थोड़ा बढ़ाया हो सकता है, लेकिन वो एक जो आप बीज डाल के पौधा जैसे फार्मर करता है वो वाली संतुष्टि एक उनको दिख रही है डेफिनेटली। दूसरी चीज़ है कि ये इसमें काफ़ी ऐसे कारीगर हैं जिनने शायद हिंदुस्तान भी ना देखा हो, उनको बाहर देखने का मौका, बाहर की सभ्यता, बाहर के रीति रिवाज, बाहर का कल्चर काफ़ी कुछ जानने का मौका मिल रहा है। दूसरा, तीसरा वो लोग ये भी देखते हैं थोड़ा कि उनके घर परिवार के लिए कैसे ये हेल्पफुल हो सकता है। अदरवाइज़ जनरली आपको पता है इस क्षेत्र में पापा भी हलवाई थे, हम भी हलवाई हैं। ये मैं नहीं कहना चाहता हूँ, आज ज़माना काफ़ी तेज़ी से चेंज हो रहा है कि उनके बच्चे भी हलवाई बनेंगे, बट बन सकते हैं। और आखिरी but not the least, I think compensation salary में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है जो यहाँ मिलता है और जो जो वहाँ पे मिलेगा उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है।
जो अट्रैक्ट कर रहा है। मेरा आखिरी सवाल आशीष जी आपसे होगा कि जो है अमेरिका में आमतौर पे हम लोग बात करते हैं कि नॉन वेजिटेरियन की पॉपुलेशन ज़्यादा है। अगर हम अलग अलग रिपोर्ट्स भी देखते हैं तो उसमें दिखाता है।
Correct.
प्लस में जो है नॉन वेजिटेरियन के साथ साथ जैसे जो लोग आपके यहाँ से जा रहे हैं तो इस बात की भी एक चुनौती रहती है कि कितने लंबे समय तक आप इस वेंचर को रन करेंगे।
Correct.
Funding एक चैलेंज होता है।
Correct.
तो ये दो चैलेंज खास करके जो नॉन वेजिटेरियन पॉपुलेशन ज़्यादा है, एक फंडिंग कितने कब तक सस्टेन करेंगे, इस पे क्या व्यू है या क्या आपकी योजना है?
Correct. Correct.
कुछ अगर आप शेयर कर सके तो शेयर करें।
No no definitely I think देखिए पहला वाला तो जेन्युइन बात है कि डेफिनेटली बाहर नॉन वेजिटेरियन पॉपुलेशन ज़्यादा है वेजिटेरियन से, और ये जनरेशनल शिफ्ट है। ये ऐसे एक दिन में मैं जाके कोई बहुत अच्छा स्वाद दे दूँ और लोग कल से हो जाएं, ये ऐसा कभी नहीं होगा। बट अगेन ये प्रयास स्टार्ट होगा धीरे धीरे और अच्छी खासी, जैसे यूएस में 50 लाख लोगों की देसी पॉपुलेशन है, 50 लाख देसी हैं मोटा मोटा यूएस में, उसमें अगर शुरुआत के आप छः आठ शहरों की बात करें तो 80 परसेंट ऑफ that population वहाँ पर है। तो जिन जिन सिटीज़ को मैं टारगेट करने वाला हूँ वहाँ पे आप ढाई से तीन लाख के आसपास की इंडियन पॉपुलेशन को समझ सकते हैं। तो यस, वो नॉन वेज खाते होंगे, लेकिन जो हमारा प्राइमरी फोकस है वो हमेशा से मिठास पे और स्नैक्स पे है। मेन कोर्स पे हमारा उतना प्राइमरी फोकस नहीं है। मेन कोर्स भी रहेगा बट लिमिटेड ऑप्शंस रहेंगे हमारे यहाँ मेन कोर्स के। तो हम डायरेक्टली नॉन वेज से नहीं कम्पीट कर रहे हैं क्योंकि हम मिठास और चटकारे से यूएसपी ही अलग है।
आपकी यूएसपी अलग।
तो पहली तो ये वाली बात है। दूसरी बात जो आपने फंडिंग की करी, अभी तो ये छोटा सा प्रयास है। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास वो फंडिंग है कि मैं एक शहर तक को कवर कर सकता हूँ, और ऐसा नहीं कि पहले दिन ही शहर में जाऊँगा और मुझे दो या तीन स्टोर डालने हैं। मैं पहले एक स्टोर डाल के स्टार्ट करूँगा। और वैसी ही साफ बात मैं यहाँ पे जिन लोगों को अपने साथ ले रखा हूँ कि ये धंधा है अंत में।
नहीं, क्योंकि कई क्योंकि कई ऐसे वेंचर और ख़ास करके ग्रेटर नोएडा जो शहर है, इसमें आए दिन ऐसे घटनाएँ होती हैं कि विदेश ले जाने के नाम पे कई सारे ऐसी घटना आती है, कारीगरों के साथ धोखा हो जाता है, कारीगरों के साथ धोखा हो जाता है।
अच्छा, ये मैं इससे I am not aware of this. Okay, हाँ हाँ हाँ,
इसलिए मैं खास करके सवाल आपसे पूछा और ये भी कहा अगर आप जानकारी साझा कर पाएँ तो इसके बारे में कुछ कहें।
नहीं नहीं, देखिए, मतलब मैं साफ बात करने में विश्वास रखता हूँ, और दूसरा मैं जिस तरीके का सेटअप कर रहा हूँ उसमें मैं उनको ये समझा रहा हूँ कि टेबल के चार अगर पैर होते हैं तो मैं एक ही पैर हूँ, रिमेनिंग आप तीन पैर हैं। तो जो लोग सेलेक्ट होते जा रहे हैं वो जो मेरी चयन प्रक्रिया है उसमें भी बैठ रहे हैं, क्योंकि अंत में तो ये उनके लिए भी बिजनेस है। उनको समझना है कि क्या जो अब बाकी लोग हमें और लेने हैं वो उस तरीके के हैं जो हमें जाके वहाँ सक्सेसफुल कर सकें।
साथ मिलकर
तो थोड़ा सा मेथड डिफरेंट है, उनका बिजनेस में भी स्टेक होगा। तो मतलब वही बात है कि अब जिस तरीके के एवरेज हलवाई होते हैं, अब आप उनके लिए समझे कि ऐसा कहाँ होता है। तो थोड़ा सा मेरा मेथड उस मामले में डिफरेंट है। और आप जो ने जो फंडिंग की बात कही थी, ये तो मैं सबको बताता हूँ कि ये बिज़नेस है यार, सक्सेस पे ही सक्सेस है। तो मुझे लगता है कि मेरे पास उतनी फंडिंग है कि मैं स्टार्ट कर सकूँ एक शॉप को, और जिस जिस तरीके से रिस्पॉन्स मिलेगा और फिर राम रची राखा वाली बात है, जैसा जैसा यार।
वही वही जो राम ऋषि राखा। बहुत बहुत धन्यवाद आशीष जी आपको और grenonews और हमारे दर्शकों की तरफ से भी आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ कि आप भारत की जो मिठास है वो दुनिया का सबसे प्रगतिशील या आपको ऑलरेडी डेवलप कंट्री कहें तो वहाँ आप हमारी मिठास पहुँचाएंगे। आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो आप देख रहे थे grenonews और सुन रहे थे आशीष जी को, और आप वीडियो के माध्यम से इनके मुहिम को भी देखा आपने। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। धन्यवाद।